नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों कैसे हैं आप सभी उमीद करते हैं कि भगवान महाकाल के आसिम आसिरबात से आप बहुती अच्छे होंगे दोस्तों आप सभी को बता दें कि नाग लोग के सक्तियां अब आप लोगों के साथ रहने वाला है जो कि दोस्तों कलियू का या शच्छ से बड़ा चमतकार होगा जहां दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय आपकी जीवन काल के लिए बहुती कीमती समय रहने वाला है आप सभी को बता दें कि नाग लोग की सक्तियां आपके साथ कुछ इस परकार है कि दोस्तों चारों तरफ आपको बधायां मिलना सुरू हो जाएंगे अब आपको खुस्यों की लड़ू बाटने पढ़ने वाले हैं जिहां दोस्तों कहते हैं कि भगवान के घर देर है लेकिन दोस्तों अंधेर नहीं आप सभी को बता दें कि जो आपने चाहा है जो भी आपको अपने जीवनकाल में कोई भी चीज की कमी है वा सभी कमी एक्छाएं अब पूरी होने वाले हैं अब चाहे कोई भी कितना ताकत लगा ली, कितना भी जान लगा दी, लेकिन अब आपको कोई भी यह खुश खबिर रोक नहीं सकता, कुछ इतना बड़ा चमतकर आपके जीवनकाल में होने वाला है, जी हाँ दोस्तों, यूँ कहें तो अब आपके जीवनकाल में बहुती बड कुण रहने वाला है, जी हाँ दोस्तों, जिनके बारे में आपको बहुती जाना जरूरी होगा, क्योंकि दोस्तों यह शमय आपको करोड़पती बनाने वाला शमय है, जी हाँ दोस्तों, आप बिलकुल शही सुने हैं, अब आप करोड़ों में खेलने वाली हैं, जिसे दोस दोस्तों अब आपका दुश्मन का बाप भी नहीं रोक सकता जी हां दोस्तों तो दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ विशेश चापधानियां आपको इन दिनों में रखनी होगी जाने अंजाने में बड़े गलती करने से भी आपको बचना होगा आप भूल से भी गलती कर और दोस्तों कहावात में भी कहा गया है कि विधाता का लिखा कोई भी नहीं टाल सकता जी हाँ दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें की धर्टी पर पहरी भर इतना बड़ा चमतकार होने वाला है आपने पिछले समय में कुछ अच्छे कर्म किये होंगे जिसका फल आपको यह श्यमें मिल रहा है अब आपका जिन्दगी का नया खेल सुरू हो चुका है और यह घटना दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकता तो दोस्तों ध्यान से देखेगा क्योंकि दोस्तों आपको एशी खुशकबरी अब आपको जीवन में दोबारा नहीं मिलेगा जिहां दोस्तों आपको बता दें कि जो जैसा कर्म करता है उसको वेशा ही भगवान फल देते हैं दोस्तों मनुस अपने जीवन काल में अच्छे कर्म करते हैं तो उनको अच्छा ही फल देते हैं और जो मनुष बुरा कार करते हैं बुरे रास्ते पर चलते हैं तो दोस्तों इस पर उनको कभी भी साथ नहीं देते हैं जिहां दोस्तों और दोस्तों आप अच्छे कर्म की हैं जो कि दोस्तों नाग लोग की सक्तिया आप से जुड़ी है और यह सक्तिया आपको बहुत ही उचाई पर लेकर जाने वाले हैं तो दोस्तों बीडियो को अंति तक जरूर देखिएगा क्योंकि दोस्तों आपको इस बी और कौन शे उपाय करने से आपके जीवन में लाप की प्राप्ति होगी भगवान महाकाल के आसिम आसिरबात से आपके घर के माहौल में पारवारिक जीवन में परते एक छेतर में क्या-क्या सुधार होगे तो दोस्तों आंतों तक देखिएगा उश्य पहले दोस्तों जो ही बेक्ति विडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में सचे मन से जय महाकाल लिखेंगे दोस्तों महाकाल का आसिम आसिरबात आप सभी को प्राप्त होगा तो दोस्तों जरू लिखेगा और याप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें साथी बिल आइक मैं तेरे साथ हूँ उदास मत हो मैं तेरे साथ हूँ सामने नहीं पर तेरे आसपास हूँ पलकों को बंद कर और दिल से याद कर मैं कोई और नहीं बलकि तेरा विश्वास हूँ इसी के साथ इस वर हमें कभी सजा नहीं देते हमारे कर्म ही सजा दे देते हैं इसलिए अच् जरूर करें तो चलिए सुरू करते हैं तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि यह जो एक देवता है आपके साथ छटरी की तरह खड़े हैं हमेशा आपके साथ चलते हैं यह आने वारे जीवन में क्या-क्या चमतकार करेंगे क्या-क्या संकीत आपको देने वाले हैं आपके पारे वारे जीवन पर तेक छेतर में क्या-क्या चमतकार करने वाले हैं लव लाइफ बिजनस बैपार में क्या-क्या खुशखबरियां देने बोले तो दोस्तों इससे अच्छा सुपशंकित होई नहीं सकता जहां दोस्तों आपके घर में धन आने से बरकत होने से यह कोई रोक नहीं सकता और दोस्तों इनके साथ साथ आपके घर में नंदी बाबा आए और दोस्तों आवाज दे तो दोस्तों उसको कुछ खिलाए बिन कोई शाप दिखाई दे या फिर दोस्तों कोई शाप नचाने वाला आये तो दोस्तों उसे भी दर्सन अवशा कर लें इसे अच्छा सूप संकित नहीं होगा आपके घर में धन आवक की तो आज दोस्तों बात करते हैं कि या पांच दिनों के अंदर में भगवान भुलनात के आशीरवास से आपके घर के माहुल में परिवारी जीवन परटेक चेतर में क्या क्या चमतकार करने वाले हैं कि वहां को अपने केरियर से समंदी किये गए परियास्वा से समंदी कोई सुभ समाचार मिलेगा वैस्ता के वावजुद आप अपने लिए और परिवार के लिए समय निकाल लेंगे तदा कुछ परिवारी महत्यपुन फैसले लेने में भी आपका विश्यस योगतान रहेगा दूस्ता पिछले कुछ समय में जो काम सोचके रखे थे अब वह चालू कर दें आपका अवस्यकार शफल होंगे और एक चमतकारी के रूप में आगे भी बढ़ेंगे दूस्ता इस समय आपका ग्रेशिती उत्तम बनी हुए है आर्थी योजना इसे समंदित कोई लाब आसाने से भली भोती होगा धार्मी तता अद्याद में गती विदियों में कुछ समय व्यक्तित करने से आपको शिकुन मिलेगा इसा व्यक्तित में भी निखार आएगा समय सुखनामा और मनरणजन पूर्न व्यक्तित होगा वैस्ता भरी दिन चारिया की ठाकान भी दूर होगी तिधा आपसे सलह मस्वराद वच्चों के लिए समंदित किसी समस्या का भी निवारन होगा दोस्तो किसी भी तरकी दुविदा की इस्ती में परिवार जनों की सलह लेना आपकी परिसानियों को हल करेगा समय आपके लिए सकार्थ में परिवर्धन ला रहा है चर्री उतर-पुतर से भी रहात मिलेगी तो दुस्तों दुसरे के मामला में हस्तिश्यब करने से बचें और अपने ही काम से मतलब रखें किसे सारजनी अस्तल पर बाद भी बाद होने जैसी इस्ति बन रही है कुछ में आत्म मनन और चिंतन में भी आवश्य लगाएं घर के वारी सदस्रे के मान शामन और स्वास्त के परति सजग रहें रुपे पैसे के माल में किसी पर भी विश्वास न करें कोई आपको धोखा भी दे सकता है संतान की कुई नाकारत में गत्य वीदी की पता चलने से मन ने खिनने रहेगा पुर्ट समास्यां को सांती पूर्ण तर्की से सुलजाने का प्रयाश करें दोस्तों व्यावसा में इस समय अपने उर्जा और अपने जन संपर को और अधिक विस्तिरित करने में लगाएं आपको कोई नई सुब अपसर प्राप्त होंगे मुश्कलों के वावजुद आप काम्यावी हासिल कर लेंगे आपका ग्रीशति अनुकुल बनी हुए है कारशत में केगे बदलाब के सकार्तों पर ना मिलेंगे इसलिए पूरी मेहनत और एगरता से अपने काम पर ध्यान दें व्यसा समदिक किसी भी तरह का लेंड देंज करते समय बहुत अधिक साबधानी बरतने की जरुरत है तोस्तो सरकारी कारों में आ रहे रुकावटे दूर होगी नए कार की सुरुवात करने के लिए भी समय अनुकुल है कोई भी वेबसाइट नेने लेने में लापरवय न करें अन्यता कोई वहतरिन उपलवदी हाथ से निकल भी सकती है वेबसाइट परेशनिया धूर होगी कार में गती आएगी करमचारी ता इस्टाप पूरे मन योग से कार को गती देंगे किसी अनुभी व्यक्ति से मुलाकात होगा और वेबसाइट जानकारियां का आदान परदान भी रहेगा उभी बात करें तो लब लाइब की परिवारे में सुख़द और प्रेम पुन माहोल बना रहेगा प्रेम समंद में गलत फेमिना उपत न दें दोस्तो दामपत जीवन में उची समंद जस रहेगा यूआवर वेबसाइट के प्रेम समंद में समय नशना करके कारे में पर ध्यान दें दोस्तो आपके स्वास्त को लेकर देखा जाए तो त्वाचा समंदी ऐलर्जी जैसी समंस्या बल सकती है पोलिशन और धूप से अपना बचाब रखें बरतमान मौसम की वज़े से गले में इंफेक्शन और खांसी जुकाम की समंस्या रह सकती है लापरवे बिल्कुल ना बढ़ते हैं और उचीत इलाद लें जस्ता भागवान सिफ को खुश करने के लिए सम्बार के दिन चंदन अक्षत दूद धतुरा गंगाजल बेल पतरिया आंकली का फूल चड़ाएं सम्बार के दिन भागवान भोले नात को घी शकर और गेहों के आंटे का भोग लगाएं इसके बाद उनकी आरती करें दोस्ता आपके घर में किसी के साधी नहीं लग रहे हो या कोई पूराने दिक्कतें चल रहे हो तो दोस्तों आज नंदी बाबा को रोटी में गूड मिला के खिलाएं इसे दोस्तों आपकी सभी मानों कामनाएं पूर्ण हो जाएंगे दोस्तों आप बात करें तो आपका भागिसाली रंग और भागिसाली आंक क्या है दोस्तों आपका भागिसाली रंग पीला है और भागिसाली आंक आठ है दोस्तों भागवान भोले नात का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिलशे कॉमेंट बॉक्स में जै महाकाल ज़डूर लिखे हैं और वीडियो को लाइक सेर ज़डूर करें धन्यवाद